स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक करंट इशू है, करंट इशू में एक आपको हिस्ट्री का कुछ जानने को मिलने वाला है। हिस्ट्री में जो एक विद्रोह हुआ था पाइका विद्रोह, इसके बारे में हम जानने वाले हैं और ये क्यों सुर्खियों में है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो एक सेंटर को गुहार लगाई गई है ओडिशा सरकार की तरफ से। ओडिशा सरकार की तरफ से क्या गुहार लगाई गई है? तो देखिए 2017 में ओडिशा सरकार ने केंद्र सरकार से निवेदन किया था, 2017 की बात है ये, कि ये पाइका जो विद्रोह है क्यों ना आप इसको पहला स्वतंत्रता संग्राम, मतलब जो अठारह सौ सत्तावन में हुआ था उसको हटाकर जो ये जो विद्रोह है पाइका विद्रोह, आप इसको पहला स्वतंत्रता संग्राम क्यों नहीं घोषित कर देते? तो ये बात हुई है। और ये जो चीज है वो 2017 में ओडिशा सरकार ने गुहार लगाते हुए संस्कृत, संस्कृति मंत्रालय से कहा था कि पाइका विद्रोह को आप देश का पहला विद्रोह घोषित कर दीजिए, यानी स्वतंत्रता संग्राम घोषित कर दीजिए पहला। अब क्वेश्चन उठता है कि अगर हम इसको घोषित कर दें तो ये अठारह सौ सत्तावन का जो हम पढ़ते आ रहे थे किताबों के अंदर, इसका क्या होगा? तो ये जो चीज है इसको लेकर जो उड़ीसा सरकार कह रही है कि हमें, हम ये जो विद्रोह हुआ है कब हुआ है इसको जान लेते हैं। ये पाइका विद्रोह जो है वो 1817 यानी 1817 में हुआ था, ऑब्वियसली इससे पहले हुआ है, तो इसको लेकर एक बात हो रही है। अभी क्या हुआ देखिए, 1817 में जो ये विद्रोह हुआ था पाइका विद्रोह हुआ था ओडिशा में, क्लियर। अब 1817 में जब हुआ तो 2017 को इसके 200 साल पूरे हो गए। 200 साल जब पूरे हुए तो गवर्नमेंट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, ओडिशा सरकार को 200 सांस्कृतिक कार्यों के लिए 200 करोड़ रुपए दे दिए। भाई इतने खुश हो गए तो ओडिशा सरकार ने अपनी खुशी को और जाहिर करते हुए और बढ़ाते हुए कहा कि सरकार जनाब एक काम और कर लीजिए कृपया करके, या आप ये 1817 का जो पाइका विद्रोह है इसको पहला स्वतंत्रता संग्राम का घोषित क्यों नहीं कर देते आप। तो ये 2017 में यह बात बोली गई थी सांस्कृतिक मंत्रालय को, और अब उसका जवाब आते हुए उसके ऊपर अच्छे से इसके ऊपर रिसर्च करते हुए इसका जवाब आया तो भारत सरकार के कल्चरल मिनिस्ट्री ने जवाब दिया कि, कि नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि देखो Indian Council of Historical Research उन्होंने कहा है कि देखो हिस्ट्री इस बात की गवाह है कि जो भारत में जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था पहला अठारह सौ सत्तावन का, उसकी गवाह मिलते हैं हमें, उसकी प्रूफ है हमारे पास कि ये जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है ये ही पहला स्वतंत्रता संग्राम माना जाएगा। अब बात करें कि सर 1817 का क्या होगा फिर, ये तो पहले हुआ था। तो ये कह रहे हैं कि ये जो 1817 का जो विद्रोह है इसको एक तरीके से प्रखर स्वर कहा जा रहा है। प्रखर स्वर का मतलब हो गया कि उस वक्त लोगों ने विद्रोह करने शुरू कर दिए थे, तो उस टाइप का विद्रोह आता है कि लोगों ने विद्रोह करने स्टार्ट कर दिए थे। एक तो ये बात बोली। और ये जो जो 1817 का जो पाइका विद्रोह है, इसमें यहाँ पर जब लोग शुरू हो गए थे उतरने, विद्रोह के अंदर आने शुरू हो गए थे, तो ये जो 1817 का जो पाइका विद्रोह है ये रीजनल था, मतलब कि क्षेत्रीय था, एक क्षेत्र में ही सीमित था, यानी उड़ीसा में ही ये सीमित था, बाहर नहीं था, इसको व्यापकता नहीं थी। तो इसको एक तरीके से वहां पर पहला स्वतंत्रता संग्राम का मतलब ये कह नहीं सकते हम। तो केंद्र सरकार ने कहा है कि चलो आप गुस्सा मत करिए, उड़ीसा सरकार को कहा देखिए कोई बात नहीं है, अगर नहीं कर रहे हैं तो कोई टेंशन की टेंशन लेने वाली बात है ही नहीं, आप एक काम कर लीजिए ना, हम आपको देखिए कहाँ है ये रहा कि क्लास एट के अंदर जो एनसीईआरटी है ना, क्लास एट के अंदर जो एनसीईआरटी है वहां पर आप लोगों के लिए मतलब कि जो एन ये जो पाइका विद्रोह है क्लास एट में इसको डलवा दिया जाएगा, एनसीईआरटी की बुक में अभी ये पाइका विद्रोह पढ़ा जाएगा, तो ये बात बोल दी है। अब यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया कि पाइका विद्रोह की आ, उसको लेकर मांग चल रही थी, सेंटर ने रिस्पॉन्स दे दिया है कि देखो हम नहीं कर सकते। हिस्टोरिकल रिसर्च ने कहा है कि देखो इस बात के साक्ष्य मिलते हैं कि जो फर्स्ट वॉर या फिर कहेंगे पहला स्वतंत्रता संग्राम जो हुआ था वो अठारह सौ सत्तावन में उस बात की गवाही हमें मिलती है, लेकिन इसको हम अठारह सौ सत्रह को नहीं मान सकते। तो ये बात होगी क्लियर। अब काफी टाइम से मैं चर्चा कर रहा हूँ अठारह सौ सत्रह के लेकर मांग चल रही है, उड़ीसा सरकार ने मांग लगाई है, दो सौ करोड़ रुपए दिए थे सरकार ने, सिक्का भी लगाया था, सिक्का भी छपवाया था, और भी बहुत सारी चीजें हैं। ये देखिए काफी सारी जो 200 साल पूरे हो गए तो इसके लिए काफ़ी चीज़ें यहाँ पर की गई थी। दो सौ साल जब पूरे होने के ऊपर एक सिक्का भी यहाँ पर लॉन्च किया गया था, खैर मैं उसकी इमेज नहीं लेकर आया हूँ, और 200 करोड़ रुपए दिए थे वहाँ पर। तो यहाँ पर ज़्यादा खुश हो गए थे उड़ीसा सरकार, उन्होंने कहा क्यों ना एक और कदम आगा आगे बढ़ा जाए, तो यहाँ चीज़ उन्होंने मांग कर ली थी। अब बात करें कि ये सर ये पाइका विद्रोह है क्या, आखिरकार आपने इतनी देर से तो कह दिया पाइका विद्रोह पाइका विद्रोह, लेकिन ये है क्या? देखिए जो पाइका विद्रोह है ना उड़ीसा में, बहुत ही जोश भरने वाला एक विद्रोह है। एक तरीके से समझो कि फेरी टेल के रूप में, मतलब कि लोक कथाओं में ये सुनाई जाती है बच्चों को कि ऐसे ऐसे हुआ था। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर अभी इसका बहुत मान्य है, इसका बहुत चीज़ों में मतलब कि लोग बहुत यकीन करते हैं, मतलब यहाँ पर जोश भर देता है लोगों के अंदर ये पाइका विद्रोह। कब हुआ था? 1817 में। अब थोड़ा बहुत इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए 1817 में जब ये विद्रोह स्टार्ट हुआ था, किसने स्टार्ट किया था? बख्शी जगबंधु जगबंधु विद्याधर जी ने। अब समझिए जरा आ, क्या हुआ था 1817 में, आ, जो ब्रिटिशर्स थे उनका आगमन स्टार्ट हुआ। शुरुआती 1817 की बात है, शुरुआती 1817 में ये जो ब्रिटिशर्स थे इनका आगमन शुरू हुआ उड़ीसा में। तो वहां पर ये जो बख्शी जगबंधु विद्याधर जी हैं, इन, इन्होंने एक नेतृत्व किया। इन्होंने वहां पर देखिए उस वक्त मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो किसान प्लस क्या हो गया, किसान प्लस सिपाही, किसान प्लस सिपाही, मतलब ये दोनों जो थे वो एक ही हुआ करते थे, कोई अलग अलग काम नहीं था। यहाँ पर ऐसे चीजें चली गई थी। अगर जरूरत पड़ती थी तो किसान ही सिपाही बन जाते थे, लेकिन अगर जरूरत नहीं पड़ी हुई तो वो अपने खेतों में काम किया करते थे। तो ये पहले ऐसे प्रथा चलती थी। तो बख्शी जगबंधु विद्याधर जी ने क्या किया, इनको इकट्ठा किया, इनको समझाया कि देखो अंग्रेज आ रहे हैं, हमें उनका विरोध करना होगा, अगर वो यहाँ आ गए तो हमारी सारी की सारी व्यवस्था खराब कर देंगे। तो ये बात वो समझाने में कामयाब हुए और यहाँ पर इन्होंने अपनी एक तरीके से इन लोगों को इकट्ठा करके बहुत बड़े तौर पर यहाँ पर विद्रोह स्टार्ट कर दिया या फिर कहें आंदोलन शुरू कर दिए अंग्रेजों के खिलाफ। शुरुआत में अंग्रेजों को काफी ज्यादा दिक्कत आई थी इस चीज को संभालने में कि कैसे टैकल किया जाए, लेकिन बाद में क्या हुआ, ये देखिए 1817 से लेकर ये 1817 से लेकर 1825 में 25 तक चला था, ठीक है, 1817 से लेकर 1825 तक चला था। और 1825 को ये बख्शी जगबंधु विद्याधर जी को गिरफ्तार कर लिया गया था और ये यहाँ पर ये खत्म हो गया था। तो ये वाली बात है, आज़ादी की पहली जंग उड़ीसा में लड़ी गई थी, इस बात को लेकर ये उड़ीसा सरकार ने कहा है कि आप इसको कर लीजिए, तो ये बात यहाँ पर लिखी हुई है। तो 1825 में जब जग, बख्शी जगबंधु विद्याधर जी को गिरफ्तार कर लिया था, ये विद्रोह वहां पर समाप्त हो गया था। तो ये एक चीज हो गई यहाँ पर। तो ये था पाइका विद्रोह। अब क्या करना है आप लोगों के लिए, देखिए यहाँ पर चीजें ली हुई है और ये सारा कंटेंट आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएगा। आप टेलीग्राम के चैनल पे जा सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको सब कुछ वहाँ लिखा लिखा है मिलेगा। यहाँ पर इनके बारे में सब कुछ मैंने लिखा हुआ है 1817 में। ओके, अब यहाँ पर एक छोटा सा प्रयास मैंने आप लोगों के लिए और किया है कि क्या होता है कि एग्जाम में अक्सर वो चीज़ें आती हैं, देखिए स्टैटिक जीके है, लेकिन स्टैटिक जीके जो है वो प्रभावित होती है करंट से, कि करंट में क्या चल रहा है, क्या चीज़ें न्यूज़ में आ रही हैं। तो न्यूज़ में देखिए पाइका विद्रोह आ गया, तो डेफिनेटली पाइका विद्रोह के बारे में पूछा जा सकता है और वहां पर उनसे रिलेटेड जो बख्शी जगबंधु विद्याधर जी हैं इनके बारे में पूछा जा सकता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और इसके साथ ही साथ मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर विद्रोह जो है अंग्रेजों के खिलाफ जो विद्रोह हुए थे वो चीज़ें मैंने यहाँ पे रख दी हैं। जैसे सन्यासी विद्रोह हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिहार बंगाल में कौन थे, केना सरकार और धीरजी नारायण थे, काफ़ी टाइम पीरियड इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये चीज़ें आपकी होगी। और यहाँ पर पाइका विद्रोह भी है, यहाँ पर पाइक लिखा है, पाइका विद्रोह है। और यहाँ पर मुंडा विद्रोह, मुंडा विद्रोह काफ़ी इंपॉर्टेंट है झारखंड के बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडा कहते हैं इनको, इनके लिए जो टाइम पीरियड है वो काफ़ी है। आदिवासियों के लिए इन्होंने विद्रोह किया था अंग्रेजों का, जब वहाँ पर आ गए थे तो इनके खिलाफ ये लड़े थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मोपा मोपला विद्रोह हो गया, कूका विद्रोह हो गया, ये देखिए ये जितने भी विद्रोह हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मैंने आप लोगों के लिए यहीं पर ही एक चीज़ ये ला दी है ताकि आपको कहीं और जाकर सर्च ना करना पड़े, तो विद्रोह के सहारे आपको यहाँ पर मिल जाए, उनका टाइम पीरियड भी, कौन उनको नेतृत्व कर रहा था और उनके प्रभावी क्षेत्र क्या थे, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो ये करंट को करंट को लेकर चीज़ें जो है वो न्यू अपना एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। तो एक तो ये हो गया।
क्लियर। और अभी थोड़े दिन पहले जो है आपने ध्यान रखना है कि अब मैंने कुछ वीडियोस किए हैं, जैसे ओनाक ओबामा कौन है उनके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, रानी गैडिनलियू कौन है ये मैंने आप लोगों को बताया। तो ये हिस्ट्री की जो चीज़ें हैं आप लोगों को याद रखनी है, उन वीडियो को मैंने कर, करवा रखा है, कवर करवा रखा है, तो एक बार कृपया वो भी देख लेना। एक अलग से मैंने करंट करंट टॉपिक्स नाम से एक प्लेलिस्ट बना रखी है, तो वहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब ये सारा चीज़ें सारी चीज़ें सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को एक पीडीएफ के रूप में टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। साथ ही साथ फेसबुक पर भी आपको मिल जाएंगी, फेसबुक ग्रुप है, फेसबुक पेज है। तो आपको ये नहीं है कि पीडीएफ कहाँ मिलेगा, क्या हमें लिखना पड़ेगा, लिखने का काम मैंने आप लोगों के लिए कर दिया। अब एक काम मेरे लिए आप लोग कर दीजिए, वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा ही पसंद आई है तो इसे शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब तो करिए ही करिए। तो बस आज के लिए इतना ही था और आगे मिलेंगे कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ जो करंट में आ रहे हैं लेकिन वो स्टैटिक को प्रभावित करते हैं, मतलब उनसे स्टैटिक जीके कौन सी आ सकती है वो चीज़ें हम मैं लेके आता रहूँगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.